नमस्कार दोस्तों, exam preparation में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। और आज डे वाइज सीरीज़ में हम लोग करने वाले हैं हिस्ट्री के टॉपिक में संगठन या फिर आंदोलन, उनकी जो आंदोलन शुरुआत हुई उनके वर्ष और उनके साथ साथ जिन्होंने इनका संचालन किया। तो एक एक करके हम लोग स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले देखिए, संगठन है मित्र मेला। इसकी शुरुआत कब हुई? 1899 में। कहाँ पर? पूना में। किसके द्वारा इसका संचालन किया गया? सावरकर बंधु, विनायक दामोदर सावरकर और उनके बड़े भाई गणेश दामोदर सावरकर द्वारा। मित्र मेला ही वर्ष 1904 में एक गुप्त सभा अभिनव भारत में परिवर्तित हो गई। तो अभिनव भारत भी इम्पॉर्टेंट है और मित्र मेला भी इम्पॉर्टेंट है, आपको दोनों याद रखने हैं। ठीक है, अगला है Anuseelan Samiti, कलकत्ता और ढाका में 1902 में। कौन कौन थे इनके संचालन में? तो बरीन्द्र कुमार घोष थे, जतीन्द्रनाथ बनर्जी थे, प्रमथनाथ मित्र थे और पुलिन दास थे। तो Anuseelan Samiti कलकत्ता और ढाका में वर्ष 1902 याद रखिए। इसके बाद तीसरा संगठन है अभिनव भारत सभा। इसका भी स्थान था पूना और वर्ष याद रखना है 1904। सावरकर बंधु द्वारा इसकी भी शुरुआत की गई। तो गणेश दामोदर सावरकर और विनायक दामोदर सावरकर द्वारा इसकी शुरुआत की गई। अभिनव भारत की शाखाएं महाराष्ट्र के अलावा कर्नाटक, एमपी में भी स्थापित की गई और 27 सितंबर 1905 को केशव बलिराम हेडगेवार ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना की थी और इसका मुख्यालय कहाँ था? नागपुर, महाराष्ट्र में। इसके बाद है कैलिफोर्निया यूएसए में Indian Independence league 1907 में। Indian Independence league कहाँ पर? यूएसए कैलिफोर्निया में। यहाँ पर तारकनाथ दास थे, द्वारकानाथ और पांडुरंग खनकोजे थे। इनके द्वारा इसकी शुरुआत की गई। अगला है Hindustan Republican Association HRA। Most important है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ये लिस्ट जो भी बच्चे कवर कर रहे हैं, जिन्हें भी नहीं याद है वो लिस्ट बना लीजिए एक पास और इसको ज़रूर याद कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से आपको प्रश्न देखने को ज़रूर मिलेगा। तो HRA की स्थापना कानपुर में हुई 1924 में। HRA Hindustan Republican Association या फिर आर्मी की स्थापना अक्टूबर 1924 में कहाँ पर हुई? कानपुर में। अब इसमें राम प्रसाद बिस्मिल, जोगेश चंद्र चटर्जी और सचिन सान्याल थी, इन्होंने इसकी स्थापना की थी। बाद में चंद्रशेखर आज़ाद के नेतृत्व में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन का नाम क्या कर दिया गया? HSRA, अर्थात हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन। कहाँ पर? फिरोज शाह कोटला, दिल्ली में बदल दिया गया था। तो चंद्रशेखर आज़ाद ने ये भगत सिंह के कहने पर ही इस संगठन का नाम क्या कर दिया था? HSRA।
तो आपको HRA याद रखना है 1924 में। कहाँ पर इसकी स्थापना हुई? कानपुर में। ये कानपुर में याद रखना है। इसमें मेंबर देखिए रामप्रसाद बिस्मिल, जोगेश चंद चटर्जी और सचिन सान्याल को आपको याद रखना है। इसके बाद जब HSRA पूछा जाएगा तब आप बताएंगे इसके नाम में परिवर्तन किया चंद्रशेखर आज़ाद ने भगत सिंह के कहने पर। और इसकी स्थापना कहाँ पर हुई? ये हुई फिरोजा कोटला दिल्ली में। देखिए ये HRA ही था, इसका बस सिर्फ नाम में परिवर्तन किया गया था। फिर है Gadar Party सैन फ्रांसिस्को में 1913 में। ये भारत से बाहर थी, जैसे कि Indian Independence league पढ़ी अभी कैलिफोर्निया में, इसी तरह Gadar Party भी भारत के बाहर थी सैन फ्रांसिस्को में। इसमें देखेंगे कौन-कौन से सदस्य थे। इसमें लाला हरदयाल और सोहन सिंह भाकना का नाम तो बिल्कुल भी नहीं भूलना है। इनके साथ साथ पंडित रामचंद्र, भाई परमानंद, भगवान सिंह, मोहम्मद बरकतुल्लाह, रासबिहारी बोस, करतार सिंह सराभा, ये इसके सदस्य थे। तो इन सारे सदस्यों को याद रखना है। आपसे प्रश्न ऐसे भी बन सकता है कि इनमें से कौन थे जो Gadar Party में सम्मिलित नहीं थे, तो भी आपको नाम तो पता होना चाहिए। इसके अलावा आपको लाला हरदयाल और सोहन सिंह भाकना को याद रखना है। इसके बाद हिंदी एसोसिएशन, कालांतर में इसका नाम क्या हो जाता है? हिंदुस्तान Gadar Party. कहाँ पर? पोर्टलैंड अमेरिका में ये शुरू की जाती है। तो देखिए अध्यक्ष थे इसके सोहन सिंह भाकना, जनरल सेक्रेटरी थे लाला हरदयाल और खजांची थे इसमें पंडित काशीराम। नेक्स्ट है Indian Home Rule League of America, ये भी न्यूयॉर्क 1917 में ये शुरू की जाती है और लाला लाजपत राय द्वारा। नेक्स्ट है Indian Independence league जापान में 1942 में रास बिहारी बोस। एक एक जितने भी आप पढ़ रहे हैं संगठन सबके सब मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको कोई भी नहीं बोलने हैं, चाहे आप UP PCS का एग्जाम देने जा रहे हो या फिर अभी RO aro का एग्जाम होने वाला है, दोनों में ही यहाँ से प्रश्न आप देखते हो मैच द फॉलोइंग में मिल ही जाते हैं। इसके बाद है हिंदू धर्म संघ चापेकर बंधुओं द्वारा, दामोदर हरि चापेकर और बालकृष्ण चापेकर। आर्य बांधव समाज ये बाल गंगाधर तिलक ने शुरू किया था। भारत माता समिति 1904 में जे चटर्जी, एम नीलकांत ब्रह्मचारी और वाची अय्यर थे इसमें। भीकाजी आंदोलन 1902 में, और इनको कौन नहीं जानता, मैडम भीकाजी रुस्तम कामा, इनके द्वारा शुरू किया गया। फिर है आत्म उन्नति समिति विपिन बिहारी गांगुली द्वारा। हिंद एसोसिएशन ऑफ अमेरिका 1905 में सोहन सिंह भाकना शुरू करते हैं। बंगाल स्वयंसेवी हेमचंद्र घोष और लीला नाग के द्वारा शुरू किया गया था। इसके बाद है श्री संघ 1921 में बंगाल में अनिल राय द्वारा। नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट है इंडियन रिपब्लिक आर्मी सूर्य सेन द्वारा शुरू की गई थी। Anuseelan Samiti ये मिदनापुर की है 1902 में ज्ञानेंद्र नाथ बोस द्वारा।
भारत माता सोसाइटी पंजाब में 1907 में अम्बा प्रसाद और अजीत सिंह इसके मेंबर थे। भारत नौजवान सभा ये लाहौर में शुरू की जाती है 1926 में, इंपॉर्टेंट है। भगत सिंह द्वारा ये शुरू की गई थी, इसमें और भी मेंबर थे, यशपाल, छबील दास, ये सब इसमें प्रारंभिक सदस्य थे भारत नौजवान सभा में। क्योंकि प्रश्न आया भी है प्रारंभिक सदस्य इनमें से कौन नहीं थे या कौन थे, ऐसे करके प्रश्न पूछे गए हैं। अगर आप मेरे साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं तो आप ऐसे क्वेश्चन देखे होंगे। देखिए, जिन्होंने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन नहीं देखे हैं, अगर आप आर ओ आर ओ का एग्जाम देने जा रहे हो या फिर पी सी एस का, तो ज़रूर सॉल्व कर लीजिए, इससे आपको आइडिया लग जाएगा आप कौन सा टॉपिक पढ़ रहे हो, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है या नहीं है, तो आप उन टॉपिक पे ज़्यादा फोकस करके पढ़ पाओगे। अगला है व्यायाम मंडल पूना में अठारह सौ छियानबे से अठारह सौ सत्तानबे के बीच ये चापेकर बंधुओं द्वारा शुरू किया जाता है, दामोदर हरि चापेकर, बालकृष्ण हरि चापेकर और वासुदेव हरि चापेकर। स्वदेश बांधव समिति ये बारह साल में 1905 में शुरू होती है अश्विनी कुमार दत्त के द्वारा। इसमें लास्ट है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ 27 सितंबर 1905, इसका मुख्यालय था नागपुर महाराष्ट्र में और ये शुरू किया गया केशव बलिराम हेडगेवार द्वारा। तो ये लिस्ट जो हमने कवर की है एक बार फिर से मेरे साथ रिवाइज कीजिए। मित्र मेला पूना में 1899 में सावरकर बंधुओं द्वारा, वी डी सावरकर उनके बड़े भाई थे गणेश दामोदर सावरकर, इसी को बाद में अभिनव भारत में परिवर्तित कर दिया गया था। फिर है Anuseelan Samiti 1902 में कलकत्ता और ढाका में बरीन्द्र कुमार घोष, जतीन्द्रनाथ बनर्जी, प्रमथनाथ मित्तर और इसके साथ साथ पुलिन दास, इतने लोग इस समिति के सदस्य थे। फिर अभिनव भारत पढ़ा पूना में 1904 में, इसमें भी गणेश दामोदर सावरकर और वी डी सावरकर ये दोनों लोग थे, ठीक है। तो इसमें याद रखना आपको इसकी अलग-अलग शाखाएं भी बनती हैं, महाराष्ट्र, कर्नाटक, एमपी। और इसके बाद जो इसमें केशव बलिराम हेडगेवार थे, इन्होंने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना की थी और इसका मुख्यालय हम लोगों ने पढ़ा महाराष्ट्र में। नेक्स्ट कैलिफोर्निया यूएसए में Indian Independence league पढ़ी थी 1907 में, तारकनाथ दास, द्वारकानाथ, पांडुरंग खनखोजे ये सारे इसके मेंबर थे। HRA मैंने कहा इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है 1924 में कानपुर में, और HSRA आपको याद रखना है फिरोज शाह कोटला दिल्ली में इसका नाम परिवर्तित किया गया चंद्रशेखर आज़ाद ने भगत सिंह के कहने पर। फिर है Gadar Party सैन फ्रांसिस्को में 1913, लाला हरदयाल, सोहन सिंह भाकना, इनके नाम आपको ज़रूर याद रखने हैं। हिंदुस्तान एसोसिएशन बाद में इसका नाम पड़ा हिंदुस्तान Gadar Party, अध्यक्ष कौन थे? सोहन सिंह भाकना, सेक्रेटरी थे जनरल सेक्रेटरी लाला हरदयाल, खजांची थे Pandit Kashiram. Indian Home Rule League पढ़ना है आपको लाला लाजपत राय द्वारा न्यूयॉर्क में 1917 में। Indian Independence league जापान में 1942 में रास बिहारी बोस। इसके अलावा मैंने आपको और सारे पढ़ाए हुए हैं, ये भी इंपॉर्टेंट हैं, आपको देख लेना। पर जो ऊपर जो आपको शुरुआत के जो मैंने याद किए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आपको पढ़ना है कि किसने इस आंदोलन को शुरू किया था और उसका वर्ष याद रखना है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को शेयर करते रहिए। आज का ये वीडियो थोड़ा छोटा है लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस लिस्ट को आप प्रिपेयर करिए, एक दो बार वीडियो रिपीट करेंगे तो आसानी से याद हो जाएगा। ऐसे ही और वीडियो के साथ और कंटेंट के साथ मैं मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।